अभी जब आप sales tax देते थे तो उसमें gross income taxable नहीं थी, net income taxable थी, तो उसमें आप थोड़ी बहुत बचक कर सकते थे बचक करने को सरकार कहती है कर चोरी और मैं उसको कहता हूँ बचक सरकार उसको कर चोरी कहती है कि आप tax evasion कर रहे हैं और मैं मानता हूँ कि आप इस देश की domestic savings बढ़ा रहे हैं अगर आप tax नहीं भर रहे हैं तो आप इस देश की बचक बढ़ा रहे हैं सरकार कहती है कि कर चोरी कर रहा है मैं कहता हूं कि आप टैक्स सेविंग्स वो करने से इस देश की बचत बढ़ाते हैं कैसे हिंदुस्तान के जो लोग टैक्स में पैसे कटवती करते हैं या टैक्स नहीं बढ़ते हैं या टैक्स की चोरी करते हैं जो भी शक्त इस्तेमाल करें वही लोग सबसे ज़्यादा डोनेशन देते हैं माराजी मेरे बहुत दोस्त है जो हर्ताल इंकम टैक्स की चोरी करते हैं उनके घर में 4-4 चार्टिड इकाउंटेंट है जिनको महीने का 50,000 रुपई का सेलरी देते हैं इंकम दैस नहीं जाना चाहिए मैं उनको कहता हूँ भाई तुम इतना खर्चा चार्टिड इकाउंटेंट के करते हैं और इतना दान में देते हैं रोज का 1,00,00 रुपई का दान दे सकते हैं इंकम टैक्स नहीं देते हैं रोज का 2,00,00 रुपई का दान दे सकते हैं वो मैंने दिन में डिवाइट कर दिया तो रोजका दो लाग, तीन लाग, चार लाग, पाँच लाग उपे तक डोनेट करने वाले लोग इंकम टेक्स नहीं भरते क्यों? मैंने एक दिन उनसे पूछा, उसमें से कई लोग तो उंबई में तब उन्होंने मुझे बहुत गंबीर बात किया और उस दिन से मैं उनको सलूट करता मैं उनको प्रणाम करता सरकार उनको टेक्स चोर कहती है मैं उनको सलूट करता, वो कहते है राजीब भाई, भारतिय संस्कृती में कुपात्रों को दान नहीं देते खुपात्रमाने भारत की सरकाम उसको हम नहीं दे सकते आप दान में मालो तो घर भी खाली कर दे गा आपको गोशाला बनानी है हम देजे 10 तरवा आपको ताला खोदना है हम दे के 20 तरवा गरीब बहंत की शादी कर दी है गरिब बेटियों कि हम बेगे 50 कोई भी काम के लिए दर्वाजा खुला है इंकम टैक्स नहीं देगे और उसमें से देख तो मेरे ऐसे अजीज मित्रा वो कहते हैं अगर कुपात्रों को दान दिया तो नरक में जाना पड़ता है हम नरक में जाना जाए अर्थाथ बात पुलिकुल सीधी सीधी है कि सरकार के टैक्स के पैसे को छोरी करके वो दान में देते हैं और इसका अर्थ क्या हुआ इसका अर्थ ये हुआ कि भारत देश में जो पैसा टैक्स से बचाया जाता है उसी से दान का काम चलता है इसका हर्थ यह हुआ कि जो पैसा टेक्स से बचता है, वही मंदिरों में काम आता है, वही समाज के काम में लगता है, वो जीवदया के काम में लगे, मंदिर के काम में लगे, मठ के काम में लगे, किसी दूसरे सामाज के काम में लगे, यह वही पैसा है जो टेक्स से आपने ब रुपिया गौशिया पैख को अलुपतож क्यों पाएं उर्थाथ जोंत को सबस्New-Sugth जोंत सब्क्रकरोंने के तोयतो्य दोग्त पैसे का नहें लुप पैसे का दान नहीं करने तो निदrico मंदिर और मंधिर से जुड़ी हुई संस्थाई ना चले अर्थाद मंदिर और मंदिर से जुड़ी संस्थाई ना चले तो धर्म का काम बंद हो अर्थाद आप सब इशाई बंने के लिए तैयार हो यह है असली मुक्साथ बैट का और मैं आपको दिखाऊंगा इस स्लाइड में भारत सरकार ने इतनी बड़ी साजिश किया है जिसकी कल्वना आप नहीं करें ये बैट का ड्राफ्ट आया आपको मैं जान करें देखा ये बैट का ड्राफ्ट आया तो सबसे पहले ड्राफ्ट को बनने वाली जो कमेटी असीन दास बोगता है मैंने उपको एक प्रश्ट पूछा था इस ड्राफ्ट में एक स्लाइड आपको दिखाऊंगा ये ब्रोभीतिक कैसे आ है भारा जी इसमें एक स्लाइड है वो आपको तो शाइड दिखाई नहीं देगी लेकिन था वो स्लाइड ये है कि जितने इंटरनेशनल और्गनाइजेशन भारत में काम करते हैं वो सब टैक्स प्री उनको बैट प्री और इंटरनेशनल और्गनाइजेशन्स आर बैट प्री 22 राज्यों ने कानून बनाया बैट का सभी राज्यों के कानून में इंटरनेशनल और्गनाइजेशन्स को बैट प्री रखा है अब ये इंटरनेशनल और्गनाइजेशन्स को है जितने भी चर्च और्गनाइजेशन है सबी इंटरनेशनल और्गनाइजेशन वो सबी बैट फ्री हैं और जितने हिंदु धरम के मठ मंदिर हैं वो सबी अब बैट में आ गए है और ये परिवर्दन किस दिन आया जिस दिन मन्मोहंसिंग इस देश का फुदान मंत्री बना उसी दिन ये प्रभीजन दाला गया इसके पहले एक ड्राफ्ट बना था वो बनाया था अटल प्यारी वाज़ में कि एक सरकार चलती थी उसमें विद्ध मंत्री थे उनका नाम था जस्वन सिन और थोड़े दिन एक विद्ध मंत्री रहे यश्वन सिन उनके समय में जो ड्राफ्ट बनाया गया उसमें ये प्रभीजन नहीं था आप यहाँ ध्यान दे इंटरनेशनल और्गनाइज़ेशन्स को वैट से अलग रखना ये मन्मोहन सिंग के प्रधान मंत्री बनने के बाद इसमें डाला गया मन्मोहन सिंग इस देश का प्रधान मंत्री नहीं है सूनिया गांदी इस देश की प्रधान मंत्री क्योंकि मन्मोहन सिंग इस बात को दो बार उपकी मूँ से कह चुका है कि मैं तो मैडम का प्रधान मंत्री हूँ वो पप्लिक मीटिंग में बोला है ऐसे नहीं बोला है एक पर पुपलिक मीटिंग में बोला है और एक पर प्रेस कॉन्फरेंस में बोला है जिस दिन मत्मोहन सिंग की पहली प्रेस कॉन्फरेंस होई थी दिल्ली में उसी दिन उसने कहा था मैं मेडम का प्रदान मंत्री है पत्रकारों ने का आप भारत के प्रदान मंत्री, ने ने मैडम का प्रदान मंत्री, अर्थार जैसे मैडम कहेगी, वैसे ही मैं करूँगा, मैडम कौन है, क्रिशियन लॉगी की सर्मुक्तिया, सोलिया गानी, तो इंटरनेशनल और्गनाइशन को बैट फ्री बनवा दिया, एक प्रवीदन दलवा दिया, सारे चर्च हिंदुस्तान में, वो कैथलिक्स हो, या प्रोटेस्टें हो, सभी इंटरनेशनल और्गनाइशन में गिरे जाते हैं, मुंबई में जितने चर्च चपिते हैं, सभी मुंबई तो छोड़ो, गाओं के गरीब से गरीब गाओं का चर्च इंटरनेशनल है, क्योंकि उसका जो लिंकेजित है, वो यहा नहीं है, वो बाहर है, तो उन्हों में एक प्रोवीदन डाल दिया, आल इंटरनेशनल और्गनाइशन का बैट फ्री, अर्थार, सारी कृष वो जुड़े हुए हैं गल्फ कंट्रीज के साथ, आपको मानू मैं बहुत सारी मस्जिद भारत में बनती हैं, जिनके लिए पैसा आता है, तो वहां से आता है, अर्थार, मस्जिद और चर्च बैट फ्री, अर्थार मस्जित और चर्च की किसी भी एक्टिविटी पर कोई टेक्स नहीं अर्थार मस्जित और चर्च की किसी भी एक्टिविटी पर सरकार की अधिकारी का कोई अंकुष नहीं आपकी एक्टिविटी बेटेबल है या नहीं है वो तो सेकंटरी है लेकिन आपके ऊपर सरकार का अंकुष है या नहीं वो प्राइमरी है आपके जो हिंदू logonization है यह international नहीं है क्योंकि यह हो नहीं किजते हैं क्योंकि इनका affiliation भारत के बाहर रही नहीं सकता इनका सबका affiliation होगा वो भारत के अंदर होगा तो भारत के अंदर हिंदु धर्म, हिंदुओं में गौद भी आते हैं, जैन भी आते हैं, और तेरा पुंति, और दूसरे सभी तरह के मत-पतांतर के लोग आते हैं, सनातनी भी आते हैं, गैर सनातनी भी आते हैं, सब तरह के लोग, उनके जितने संगठन संपुरदाएं, संस थाएं, profitable हैं, non profitable हैं, दोनों, ये सबी business करती हैं, business के definition में डाला है उसको, अभी तक आप क्या करते हैं, आप अगर मंदिर चलाते हैं, मट चलाते हैं, तो आप सेवा करते हैं, लेकिन सरकार में वो सेवा हटा दिया, अब उसको business में डाल दिया, business में दो classification किया है, non profitable business और profitable business, अर्थार मंदिर मठ सभी नॉन प्रॉफिटेबल बिजनस में आते हैं और नॉन प्रॉफिटेबल बिजनस भी वैट में आ गया प्रॉफिटेबल बिजनस तो आई गया है नॉन प्रॉफिटेबल बिजनस भी आ गया अब इतनी बाते ध्यान में रखकर अब आप जरा देखिए ये स्लाइट्स इसमें मैं आपको दिख भया हॉन करो जरा है ये तो मैं ये हाथ में ले सकता हूं ये तो इस बहुत सब्सक्राइब आप ये परिभाशा है सरकार की डेफिनेशन क्या है सरकार की डेफिनेशन ये है ड्राफ्ट में ये डेफिनेशन उन्हें ने दिया है जापड़ आप कोई भी शर्विस करें कोई भी काम करें, आप उसमें से प्रॉफिट बनाएं या ना बनाएं सीधे भी दिबाद है, आप बंदिर चलाते हैं, नौन प्रॉफिट बिस्नेस है, लेकिन यह बैट की परिभाशा में है मरण जी आप बैटना चाहेंगे अदर, आप इदर आएंगे बिस्नेस आप करते हैं बिस्नेस के अभी तक हमारे हैं डेटनेशन थी ऐसा कोई काम जो पैसे कमाने के लिए किया जाएं, वो बिस्नेस है और ऐसा कोई काम जो बिना पैसे के किया जाएं, वो सर्विस है सेवा और व्यापार में फरक था अब सरकार में क्या कर दिया सेवा को व्यापार बना दिया सबसे ज़्यादा विरोध होने की दरूरत है इसी definition पर कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हिंदुस्तान की non-profit organization माने मंदिरों के सारे trust मठों के सारे trust उसको भी तुमने इसमें डाप दिया और ये बात जम्मने महराजी कही ऐसे सांसदों को कही जो थोड़े धर्म प्रेमी है जो थोड़े जीवदया प्रेमी है जो कभी-कभी आप ऐसे संसदों की प्रभचन सुनने आते हैं बिली में कहीं कहीं कोई लीपब जनता रहता है उन्होंने कहा रही जी भाई सच में अपको मालूप नहीं ये हो गया सच में हमको मालूप नहीं ये हो गया मैंने कहा आप संसद में गए हैं हमने आपको संसद में इसलिए बेजा है आप वहाँ बैठें बहस करें चर्चा करें वो कहते हैं हमको सरकार में ड्राफ्ट ही नहीं दिया चाल चाल औ가 बैने को तुमने चुलाया तो नहीं संतर नाक divine तुम रुअगी देवी लादी लाभी लागव के ये चिलाते हो और जितना मुलाइं यह बेदस नहीं हुआ, निकाला नहीं गया, इसलिए टैक्स नहीं के आगए। अब इस definition से आप समझ दिजे, कोई भी मंदिद, कोई भी मट, कोई भी खंस्था, जो लूबे लगने रतियों के लिए काम करें, जीन देया के लिए काम करें, कुछ भी करें, वो सभी वैट में आ गए। वैट में आने का मतलब ही है, अधिकाली हरेका सिकंजा अब आपके उपर आज़रा, अब कोई भी अधिकाली कभी में आ सकता है, आपके ट्रस्ट के सारे अकाउंट शेक कर सकता है, और आपने इसका अधर अकाउंट में कुछ खर्चा लिखाया हुआ है, कि हमने तो इतना परसा सर्च किया, कभू तरों को दाना डालने के लिए, तो वो आपके उपर प्श्ट कर सकता है, अब आपको उसका जवाब देना पड़े, और बैठ के नियमों में सबसे खतरना है महाराजी, हर बार ऑफिसर को कन्विन्स आपको करना पड़े, यू हैब को कन्विन्स हैं और उसको कन्विन्स होने में क्या क्या लगता है? वो आप सम्झाएके। तो आप तो उससे बहतर जानता है मैं तो कुछ दंदा व्यापार नहीं करता हूँ जो लोग दंदा व्यापार सकते हैं बोग मुझे बताते हैं कि राजी भाई टेस्स समिशनल को करना आप समझलो दुनिया का सबसे मुश्किलिका उसको पैसा लगता है जो लोग करने क्यuse है रूस अक्य उसकी नजर आपके किसी फ्लेट के पड़़ए और उसको फ्लेट आपका पसंद आ गया तो फ्लेट उसके नाप करना पख़बता है उसकी नजर आपकी किसी भी चीज़ पड़़ए कंविंस करना पढ़़एगा हमारे बहुत अच्छे अजीब दोस्ते हैं कि आप अभी में बिस्दिस करते हैं हजार करोर से जादा है पाँ इकातर नोल है वो कहते है राजी भाई कमिशनर को कंविंस करने के लिए दांस पार लगता है और दांस पार से भी जाबा लड़की लगती है राज को देनी कोड़ी है दांस के साथ तब कमिशनर कंविंस होता है तब जाजे आपको दया प्रेव करोना के तरह तो च्छमा कर सकता है नहीं तो आपको रगत रख सकता है तो यह डेफिनिशन इतनी खतरना है इसका जो अंतिल मार्के है अब बैट न आदेगा अभी यह एक सिंपूल सा चार्ट बनाया है समझने के लिए समझने के लिए यह बारत दर्श में बैट की पांच श्रणिया बनाई है पांच सो पचास बस्तों पर बैट है छेयाली तरसी बस्तों हैं जिन पर बैट नहीं जिपार टैक्स बाइग बागी सभी बस्तों पर टैक्स है और वो टैक्सकी दर कैसी है कुछ बस्तों ऐसी है जिपार एक तका टैक्स हर रैट सोना चानी, सोने चानी के गहने, गीरे, जवारा, wesh 시osium की अट्न, पांच इन सभी पर एक तका बैट है उसके बाद कुछ वस्तुवें ऐसी हैं जिन पर चार कटा वेस्ट है चार कटा फोर परसेंट फिर कुछ वस्तुवें हैं जिन पर साड़े बारा परसेंट है कुछ वस्तुवें हैं जिन पर बीस करसेंट है और कुछ बस्तुवे हैं इन पर 34% तब रैट है 34% लास में जा मारा चुपाइब 34% में क्या क्या आता है जितनी भी मोटर इस्पिरिट मोटर इस्पिरिट मने लीजल, पेट्रोल, केरोसिन और जो गैर आप इस्केमाल करते हैं गाड़ी चुलाने में ये सभी और इन से निकतने वाले बाई प्रोड़क्स उसकी पूरी एक सूची है 20-22 प्रोड़क्ट है उसमें खर्जे 4% तो 1% वाला तो हीरा, जवारा, सोना, चानी आ लिया ले 4% में खाने पीने की बहुत सारी वस्तों है उससे कुछ कम 4% में और सबसे कम 1% तीन जिन पस्तों को बैट नहीं है महारे जी वो ज़रा सूने है सबसे ज़्यादा बैट प्री वस्तों है जारू शराफ शराफ पर बैट नहीं है शराफ को टेक्स नहीं किया है मैंने एक उड़ारी को पूछा कि भाई तुमने ये शराफ को टेक्स की कहते कर लिया दूद पर बैट नहीं चाज पर बैट है नहीं पर बैट है मिठाईयों पर बैट है शराफ कर दियो सरकार क्या चाहती है दूद मत प्यों शराफ प्यों प्रफप्तियों शोस्कत्प्तियों एक बुढ्री को मैंने पूछा और वो बुढ्री मन्तरी इसकर है मैंने पूछा भाई डानु को कैसे बैट परी किया तो इसonse अगर नाम सुनना चाहें विजय वालिया जानते आँ वाज़ा से खासदार है जानता उसकी पूरी पार्टी है जन्ता पार्टी जो दारू के पैसे से चलती है और यह जन्ता पार्टी है宮र्दी के मुरारजी देखाई के जमाने में बली जिन्वोंने दालू बंदी कराई ही आपको माल Ос रहे जाए हैजिकर में एक पार्टी'll दनी को और उनकी ताक्षे अन्होंने गुजरात में दालू बंदी कराई थी थे ठोड़े दिन अर्ट यु र लेकिन उसके पहले उनको गिरा दिया तो जो जन्ता पारिटी बनी दारू का विरोग करने के लिए आज उस जन्ता पारिटी का प्रेसिडेंट दारू का सबसे बड़ा धन्यवाज है डिजयमालिया उसकी पूरा मफशी दारू से चलता है तो उनने नहीं का जो दिजर मारियों जैसे यह खाता रहते दारूर के गांचे की सकता है, इसलिए वैट फी शराफ जो है न वैट उसके बाद दूसरी बस्तू जिस पर वैट नहीं है, वह है लोटरी, सम लोटरी वैट फी लॉटरी को कोई वैट नहीं है, बाने सच्दे वा बाराशी नमक पर बैट है, और नालू बैट प्री है, लॉटरी बैट प्री है, नमक जो सबसे जादा इस्तेमाल होता है, उस पर बैट है, और मुझे बहुत दुख होता है इस बात को कहते हुए, अभी थोड़े दिन पहले भारत में ड्रामा हुआ है, वो आपना लेखा हु सोनिया गांदी ने महात्मा गांदी के मीठू सत्याग्रेखा 75 साल मना है। देखा, सोनिया गांदी गांदी मांच्छों होगे। सावरमाति आश्रम गुज्राप से शुरू होगे और गांदी समझज़ करकते। उसके पार राउल गांदी गया, प्रदानमंत्री गया, पुरा पॉप्रेसी लोगे। क्या करना है। महात्मा गांदी को याद करना है। क्यों उन्होंने मीठ सत्याग्रे की याता और मीठ का टेक्स कटाया थ। वो महर्मा लाई लिगा मीट सत्याज़े का याद करने के लिए फिर तर एक याद्था निकाली और उसमें मीट पर टैक्स करते हैं मुझे बहुत दुख है यह करते हुए कांदी जी के शरीर का हत्या नासुरा को बहुत से नहीं से आदा गांदी जी पर बढ़ते हैं और लुचाओ के विचाओत आते हैं तरुदि बढ़ते हैं वह तो अधी चल्काओं ने गांदी की खल चाहटे करते हैं भांडी जर्थे पर बैठ गांगी जी की दोविव बैठ गांगी जी के पूटर परगते ही जाती है दोटर की जलाएं जिन्दा बाद आप बूला जाता है और गांगीजी की हर कापको फालने गते का ड़्हयता है अंग्रेज सरकार ने इन पर हिम्मत किया था मीट पर टैक्स लगाने का गांदी जी ने उसको परास किया अंग्रेज सरकार ने खादी पर बैट लगाने का कोशिश किया गांदी जी ने परास किया लेकिन गांदी वादी सरकार जो इस देश मुचल रही है वो खादी पर भी वेट लगा दिया चर्खें पर भी लगा दिया टोपी पर भी लगा दिया मीट पर भी लगा दिया ये सब वस्तुओं पर चार कटा वेट है जिन पर होना चाहिए टैक्स वहाँ नहीं है जिन पर नहीं होना चाहिए उन पर वेट है ये जो पांच श्रेडी बनाएं तरकारनें पांच सो पचास वस्तूओं की, एक श्रेडी वेट प्री, उसमें 46 वस्तूओं हैं, मैंने बता दिया लॉट्री, दारू जैसी 46 वस्तूओं हैं, उनमें से एक वस्तू है शक्त, वो कहला अगले साथ इनमें हम लगाई हैं, ये ज बारे बारे टका है, उनकी सुची करीब 175 से आगए हैं, और बची हुई पर 20-34 परसेंट है, ये है टेक्स का रेक्ट, अब इसमें नेक्स कहिए न, ये एक लिए, ये स्लाइड में आपको सिर्फ इस लिए दिखाने के लिए, ये लगेगा टेक्स के टेक्स, मांगी ये नेक्स परशेस पाइस हो जाएगी, वो 104 पर, ये इसमें टेक्स कितना है, 4 पर, अब यही वस्तु को अगर 1500 रुपई में बेच दिया जाए, आपने खरीदा, 104 पर, वस्तु की कीमत है, 100 रुपया, अब वो वस्तु को आप बेचते हैं, 1500 रुपई में, धीक है, तो टेक्स payable है वो नीचे फिर set off जो already paid आपने कर दिया है वो नीचे फिर net tax जो payable है वो ये एक चार्ट के बादे हम से ये समझा है और इसमें 4-5 बस्तु मैं लिया है एक बस्तु ले लिया 200 रुपय का है 8% है दूसरा ले लिया 300 रुपय का है 12% है ऐसे करके ये समझा है ये कोई खास पात नहीं है आप सब जाते next भया next अच्छा अब इसको एक दूसरे तरह से समझा है आपकी मान लिजिये purchase of the month मोटी एक लाक रुपय एक महीने में आपने एक लाक रुपय का खरीने किया उसी महीने में आपने जो tax pay किया purchase पर 4% अगर मान लिजिये दर है तो 4000 रुपय फिर अगर आपने sale किया उसी का देड़ लाक रुपय तो फिर देड़ लाक रुपय पर tax और जो देड़ लाक पर आपने tax दिया और एक लाक पर शुरू में दिया अब उसको घटाया जाएगा तो जो निकलेगा तो net वैट आपको पेख़़ए next अब जो वैट आया है उससे परिवर्दन क्या क्या किया है इनों में बहुत सारे जो tax कानून हटाने की ज़रूरत थी वो नहीं हटाए और जो फालतू के देख उनको हटा दिया मेधर चेंजिस है अभी हमारे क्या था sales tax था ना तो वो one point tax है अभी वैट लाके multiple point tax कर देख़़ए सबसे बढ़ा चाहिए कोई tax आप एक बार दे देए वो सरल है या बार बार बरेंगे वो सरल है तो सरकार कितना बड़ा जूप बोल रही है कि बैट आने के बाद सरन्ता बढ़ेगी सरन्ता नहीं कठिंता बढ़ेगी फिर उसके बाद reduced number of rate slaps leading to reduced number of classification disputes यह सरकार कही यह मैं नहीं मानता है सरकार के draft में कहा रहा full set off as again set off with retention ranging from 4.5% to 5.5% shift from audit assessment to self assessment इसका इतना बड़ा जूप है सरकार कह रही है कि self assessment का पुरा है तो आपने अधिकारियों को क्यों बिठा दिया हो जो अगर self assessment ही है हमने जो कह दिया वो आपमां लो फिर अधिकारी क्यों उसको cross track करें क्यों उसको verify करें क्यों cross verify करें इसका मानिए यह है कि जूट बोलके आपको फसा में यूरोप में जहां भी सेल्फ असेस्मेंट में है बैट वहाँ अधिकारी कुछ नहीं पूछ सकता आपसे आपने डिक्लियर किया इतना टेक्स बनता है बात खतम हो गए उसके बाद कोई आपसे कॉमा फुरिस्टों को बात नहीं करेगा इवन ये गल्फ कंट्री है ना चोटे-चोटे संयुकतर अभुबीराद कुबैद वहरीन ओमा इन देशों में भी व्यापारी जो कह दिया है बात कतम हो रहे है कोई अधिकारी आपसे नहीं आके पूछेगा आपने सही कहा या जूट कहा माना वहाँ ये जाता है कि व्यापारी जो कह रहा है वो सची ही है क्योंकि वो देश का नागरी की हमारे इस तक ही उल्टा है हमारे यह माना जाता है कि व्यापारी सब जूट है, चोर है, बेईमान है, डकैत है इसलिए अधिकारी को उसके उपर बिठा दिया, जो इमानदार है, करतब बिनिष्ट है, सब बिनिष्ट है, जो बहा हराव को है ये जो अलिकारी वर्फ को सरकार इवांदार करता मिनिस्ट बताती है वो अलिकारी वर्फ की अस्तियत अभी आपने देखी होगी थोड़े दिन पहले हमने टीवी चैनल पर एक सीरियल देखा घूस महल उसका नाम है घूस महल और वो दिखाया आज तक टीवी चैनल उसमें एक बात उन्होंने बताई कि दिनली का सेल्स्टेक्स कमिशनर डिपार्टमेंट में कैसे भूस ली जाती है और दी जाती है भूलेंग देखुझी महारत जी जिसका नाम भी वेट टिपार्टमेट हो गया है उसका औस पर है। विजिलेंस कमिशनर का ओफिस विजिलेंस कमिशनर का काम है भूस कोरों को पकड़ना ब्रप्रशनाचाली उसके नीचे सेल्स सेट्स कमिशनर का ओफिस है जहां भयंकर भूस कोरी चलती और मैंने मेरी आँखों से देखा 13 अधिकाही 83 ओफिसल्स को हाट से पैसा लेते हैं रिश्मत लेते हैं और अपने खीते से नहीं ऊठद अassy और उसने बहुत इंटरस्सिंग तरीके से रखते दे जाते बोले ले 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 अंदर और इसमें गुशते तो कीसा खाली होता साथ पिर दिन भर भूस खोरी करते हैं रिश्वत बेते हैं गूस लेते हैं पैसा बनाते हैं और किसे अस चीज़ के लिए गूस लेते हैं आप सी फरो माननें गए पाँसल रुपा है तबीस फरो म ले काली दिन भर खूस कोनी करते हैं शाम को वो एकटे होते हैं पांच बजे और सारा कीते का पैसा निकाल के काउंट करते हैं कितना इकटा हुआ है फिर उसको कमिशनल से लेकर और नीचे कार्पून तक डिस्ट्रिब्यूट किया है भारत में सबसे इमांदारी से अगर कुछ हो हाँ फिर उसको कमिश फिरा दिका है रजे लेकरी के लगवसा बश्रिब्यूट याँ